हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम ICR UG का सलेवस बताने वाले हैं जो 2021 के लिए आपको त्यारी कर रहे हैं तो आपको यो यूज फूल होगा इसमें में लिए हम Agriculture का सलेवस के बारे में डिसक्स करेंगे कि आपको Agriculture की तिन चेप्टर्स को पढ़ना है जिसे कि आपका Agriculture ICR के लिए पूरा त्यार हो जाएं तो इसमें हम केबल आपको अभी chapters का नेम बताएंगे कि आपको ये chapters पढ़ना है और अगले वीडियो में हम आपक तो देखिए इसमें जो पहला चैप्टर है वह एग्रोमिट्रोलाजी है यह जो आपको सबसे पहले पढ़ना है एक्रिसी मोसं बिगजान इसमें आपको में इंस्टुमेंट के बारे में आप याद रखेंगा कि मतलब किस इंस्टुमेंट का यूज हम लोग किस कारे के लिए अग्रिकल्चर में किया जाता है इससे ज्यादा क्यूशन पहुशता है ठीक फिर जो सेकेंड चैप्टर है वो जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रेडिंग है तो जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रेडिंग से आपको पढ़ना है जैसे जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रेडि विशुल कह constitutional नियम उनसे फ्cohol कि से पहते हैं, आप वह को है छाइंगे कि ऐसे शार बैइस कहें पढ़ना हैा तो आप利पयों का रहा है रहे हैं वो ICR के जो website है उसमें ये सारी chapters mentioned हैं ठीक तो वहां पर आपको थोड़ा समझने में में भी दिक्कत जा सकता है इसलिए आपको हम अच्छी से explain करके बताएंगे तो जिसमें ये जैसे ये biochemistry है तो biochemistry में मैं लिए इसको हिंदी में जैबरासान बोलते हैं इसमें ज्या ठीक फिर उसके बाद जो अगला chapter आप कहिएगा वो है microbiology तो microbiology से एक दो question आता रहता है इसमें यही आपको जो algae है bacteria है और यह पूंच देता है कि जो algae है उसका मतलब कि cell wall किसका बना होता है bacteria का cell wall किसका बना होता है एक्टिनुमा एक्टिनुमा एक्टिज है और यह भी question पूंच गया है कि जैसे स्वाल में सबसे ज़्यादा काउंसा मतलब कि microbiology सबसे जाता पाया जाता है तो इस तरह के question यह microbiology से पूंच आता है ठीक फिर उसके बाद आपको पढ़ना है animal husbandry तो देखे animal husbandry ICR के इससे बहुत ही important chapters है ठीक न इसमें से आपको माल लिए कि 10 questions के आसपास आता है यह 2019 के हम बात करें तो 2019 में इससे मतलब animal husbandry से 10 questions आया था तो इसमें आपको मतलब थोड़ा इसको scope के बारे में पढ़ना है importance के बारे में पढ़ना है care and management के बारे में पढ़ना है और यह artificial insemination से एक दो question हर साल आता है तो इसके बारे में भी पढ़ना है नहीं कि जो हम kritim garbath han करते हैं जिसके आपको पता होगा kritim garbath han उसके बारे में question कूशा जाता है तो जो यह HD mainly question कूशा जाता है वो breed से question कूशा जाता है breed से और animal disease से ठीक तो यह दो चीजें आपको बहुत सेमिनेशन को त्यार करना है ठीक तो आपको हम अगले वीडियो में डिसकस करेंगे कि मतलब कि एनिवल हजमेंडरी में लिए आपको किन-किन चीजों को ज़्यादा फोकस करना है आपको एक अभी बेसिक आडिया दे रहे हैं फिर अगले जो टाप पिक है या चैप्टर कहिएगा यह है क्राप पूड़क्शन तो देखिए अगर आपको मतलब कि यह इन चैप्टर को आप अलग अलग भी कर सकते हैं लेकिन इसमें जो आईस्यार है वो एक महीं सारा गुपर दिया है तो क्राप पूड़क्शन के अंतर क्लासिफिकेशन में काईश क्राप, कॉझ काईच क्राप यह सारी चीजों को आप पड़ सकते हैं मंदल्ब इंट्टो डशन में फिरyाद्टा संस है तो स्वैल निई अपको ध्याद देना है प्लांट न्यूटरे चैपको अनंसेदे में स्वैल को सानल को आपको अपकैर इक हुआ है तो लेकिन आज़के ङारे में है इसे Belum चमें peł अखया जाता हैं तो इसको के अधिन को साथ है तो हम दो शरत यसांस को साकी का करना फ़ेंट में यह क cose करत लिएह कर दो जानी कट दैuस को अब तो में निए हेशन को क्रैसित है कौन बात करह लेत हैं कर थी कि यूई रही कौन पूंचता है जीmeno बात करें दो इस तरह का अपूंचा है खुरी스럽ा जिस्ट है मगर्वर्य Claw की बात करें तो कंदक कि बात है तो आप emotion में तो इस तरह आपको crops के बारे में पढ़ना है ठीक फिर वहें पर बात करें hardy culture की तो hardy culture से भी मतलब 2019 में 10 क्युशन आया था तो इसमें आपको मतलब की mainly जैसे की पारि में पढ़ना है यानि जितने भी बेश्टेबल्स जैसे पोटेटो है तो मतलब की अब देखिये इसमें क्या गया है जिसे आईसे इसाय में क्या गया है यह जो plant pathology और entomology है इसको अलग से नहीं मेंसें किया है लेकिन जो आप vegetables पढ़ेंगे या crops पढ़ेंगे या मतलब की यह pomology पढ़ेंगे तो इनहीं में जो मतलब की जो disease लगता है तो वो पूँच लिया जाता है और जो insect लगता है तो इन ही कैंदर गत पूँच लिया जाता ह और जो flowers के मतलब propagation है उनसे question पूँच लाता है ठीक और फिर यह last है food preservation तो food preservation से भी एक आदू question आते ही रहते हैं जैसे jam है jelly है इनका जो बनाने का method है बनाने का method है उसका क्रम भी पूँच लेता है तो इस तरह का आपका जैसे कि यह साथ chapter पढ़ना है mainly अब साथ chapter के अंतरग जो आपको पढ़ना है वो सारा हम इस वीडियो में बता दिये हैं तो इसको सारा notes कर लिजिया और इसी तरह आपको पढ़ना है धुर्दर नहीं बठाटना है क्योंकि कोई भी आप किसी भी मदलब त्यारी करेंगे चाहे बी अचु का करें चाहे आई-चार का करें यह यह तो उसका जब तक आपको एक proper syllabus नहीं मिलेगा और old paper का analysis आप जब तक नहीं करेंगे तो आपको मतलब त्यारी करने में दिक्कत जाएगी आप अच्छी इस त्यारी नहीं कर पाएंगे आपको मतलब direction पता नहीं रहेगा किस सार जाना है आपको किस चीज को ज्यादा पढ़ झाल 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